आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। किसी उचक्के ने बेटी की इज्जत से खिलवाड़ किया तो सीएम योगी ने दी चेतावनी। खत्म हुआ सस्पेंस, कमलनाथ ने कर दिया ऐलान, इस बार चुनाव नहीं लड़ेगी निशा बागरे। पीएम मोदी ने की इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 की शुरुआत। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। किसी उचक्के ने बेटी की इज्जत से खिलवाड़ किया तो सीएम योगी ने दी चेतावनी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बार फिर से बदमाशों को चेतावनी देते हुए प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर की बात दोहराई है। सीएम योगी ने साफ कर दिया है कि यूपी में किसी भी तरह बहन बेटी के साथ छेड़छाड़ करने वालों के खिलाफ सरकार सख्त कार्रवाई करेगी। उन्होंने कहा कि अगर किसी ने ऐसा करने की कोशिश की तो उसे बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। दरअसल सीएम योगी गुरुवार को यूपी के बागपत पहुंचे थे, जहां उन्होंने तीन सौ इक्यावन करोड़ की लागत से बनने वाली तीन सौ ग्यारह विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इस दौरान सीएम योगी ने यहां एक बड़ी जनसभा को संबोधित किया और सबका साथ सबका विकास के नारे दोहराए। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार में विकास का आधार कोई व्यक्ति, जाति, मत या मजहब नहीं बनेगा। समाज का प्रत्येक वंचित तबका विकास की धुरी होगा। बेटी की सुरक्षा से खिलवाड़ किया तो कीमत चुकानी होगी। कानून व्यवस्था को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा, सुरक्षा हमारी प्राथमिकता है। हम किसी बेटी की सुरक्षा के साथ किसी उचक्के को खिलवाड़ करने की छूट नहीं देंगे। किसी बहन की इज्जत के साथ खिलवाड़ करने की छूट नहीं देंगे और जो भी खिलवाड़ करेगा उसे उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। किसी किसान की संपत्ति पर कोई जबरन कब्जा नहीं कर पाएगा। किसी व्यापारी को कोई उत्पीड़न नहीं कर पाएगा। जो करेगा उसकी कीमत ब्याज समेत उसे चुकानी पड़ेगी। किसी के साथ नहीं होगा भेदभाव। मुख्यमंत्री ने कहा, किसी के नौजवान के जीवन के साथ खिलवाड़ करने की छूट भी किसी को नहीं होगी। जो करेगा तो जीवन भर पछताएगा भी, क्योंकि ये युवा ऊर्जा से भरपूर है, प्रतिभा संपन्न और इसकी ऊर्जा प्रतिभा का लाभ हमें देश और प्रदेश के विकास से लेना है। सीएम योगी ने कहा कि राज्य में भेदभाव किसी के साथ नहीं होगा। विकास की योजनाएं भी प्रभावी ढंग से लागू होगी और अराजकता व गुंडागर्दी फैलाने की छूट भी किसी को नहीं होगी। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। खत्म हुआ सस्पेंस, कमलनाथ ने कर दिया ऐलान, इस बार चुनाव नहीं लड़ेगी निशा बागरे। छतरपुर की पूर्व डिप्टी कलेक्टर निशा बागरे की चुनाव लड़ने की संभावना पर आखिरकार विराम लग गया है। कांग्रेस की पार्टी के दिग्गज नेता और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने निशा बागरे के इस बार चुनाव लड़ने के सस्पेंस को खत्म कर दिया है। उन्होंने कहा कि निशा बागरे इस बार चुनाव नहीं लड़ रही है। छिंदवाड़ा में नामांकन भरने के बाद कमलनाथ ने मंच से ऐलान किया कि निशा बागरे इस बार भले ही चुनाव न लड़ रही हो, लेकिन उनकी जरूरत कमलनाथ को प्रदेश में है।
दरअसल निशा बागरे के इस्तीफे के बाद ही अटकलें लगाई जा रही थी कि कांग्रेस पार्टी उन्हें आमला सीट से उम्मीदवार बना सकती है। बागरे अपने चुनाव लड़ने की इच्छा बताने और उन पर कमलनाथ के विचार जानने के लिए उनके घर पहुंची थी। इसके बाद जानकारी मिली कि कमलनाथ उन्हें छिंदवाड़ा में जनसभा के दौरान कांग्रेस पार्टी की प्राथमिक सदस्यता दिलाएंगे। राजनीतिक गलियारों में कयासबाजी शुरू हो गई है कि कमलनाथ इसी दौरान उन्हें प्रत्याशी बनाए जाने का ऐलान भी कर सकते हैं। हालांकि कमलनाथ ने ये साफ कर दिया है कि निशा बागरे इस बार चुनाव नहीं लड़ेगी। कमलनाथ ने मंच से निशा बागरे को संबोधित करते हुए कहा, आप उदाहरण बनेंगी, कोई बात नहीं, आप चुनाव नहीं लड़ रही है, आपकी सेवाओं की आवश्यकता मुझे प्रदेश में है। आज आप सबको कहता हूं कि निशा बागरे जैसी महिला जिसके साथ अत्याचार हुआ है, उन महिलाओं को भी लाने की जिम्मेदारी आपकी है। दरअसल निशा बागरे छतरपुर के डिप्टी कलेक्टर पद से इस्तीफे के बाद से सुर्खियों में थी। उन्होंने इस्तीफा देकर चुनाव लड़ने की इच्छा जताई थी। हालांकि सरकार द्वारा उनका इस्तीफा स्वीकार नहीं होने पर कांग्रेस पार्टी ने आमला से अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया। निशा बागरे से आमला सीट से चुनाव लड़ना चाह रही थी। कांग्रेस पार्टी ने आखिरी लिस्ट तक इस सीट पर उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया था, लेकिन कांग्रेस ने जैसे ही सीट पर उम्मीदवार उतारा, उसके अगले दिन ही निशा बागरे का इस्तीफा सरकार ने मंजूर कर लिया। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। पीएम मोदी ने इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 की शुरुआत की। भारत मित्तल आकाश अंबानी भी इवेंट में मौजूद। आपसे कुछ देर पहले देश की राजधानी दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 इवेंट आज शुरू हुआ। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस तीन दिवसीय इवेंट की शुरुआत सुबह नौ बज के पैंतालीस मिनट में की। जानकारी दे कि इस साल आईएमसी यह यह सातवां एडिशन है। इसमें 22 देशों के लगभग एक लाख लोगों के शामिल होने का अनुमान है। वहीं इस कार्यक्रम में सीईओ स्तर के 5000 प्रतिनिधि और 400 स्टार्टअप शामिल होंगे। जानकारी दें कि इस बार आईएमसी 2023 में 5G के विस्तार, 6G की तैयारियां, ब्रॉडकास्टिंग और drone device manufacturing, semiconductor production और सस्टेनेबल टेक्नोलॉजी पर फोकस होगा। इसके अलावा भारत में एआई का उपयोग भी इस इवेंट में प्रमुख विषय हो सकता है। कार्यक्रम के दौरान आज पीएम मोदी देश भर के शैक्षणिक संस्थाओं को 100 5G use case labs भी पेश करेंगे। यह भी बताते चले कि इस बार के इवेंट की थीम ग्लोबल डिजिटल इनोवेशन है। वहीं आईएमसी के इंस्पायर प्रोग्राम भी शुरुआत की जाएगी, जो टेलीकॉम और डिजिटल डोमेन के यंग एंटरप्रेन्योर और दूसरी संस्थाओं को खुद का व्यवसाय मजबूत करने में मदद करेगा। जानकारी दें कि संचार और आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बीते जुलाई माह में आईएमसी 2023 के कार्टन रेंजर कहा था कि अब पीएलआई योजना के तहत दूरसंचार मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने और भारत को एक टेक्नोलॉजी महाशक्ति के रूप में स्थापित करने का अब समय हो चुका है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए play store MNS news T S download करें। इंस्टा, ट्विटर, हाइको, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news T dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।